Hello students, this is Tanusri. तो आज हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज 2.3 से क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5। तो चलो शुरू करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 4 में क्या है, फाइंड यूजिंग डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो देखो यहाँ पे प्रोडक्ट दिया हुआ है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करके यहाँ पे वैल्यू निकालना है। तो इस टाइप का हम पहले कर चुके हैं, तो यहाँ पे और एक बार देख लेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या है। अच्छा, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, a into B plus C, तो ऐसे किया जाता है, है ना, a into B plus C। तो इसको हम कैसे लिखते हैं, देखो a के साथ b multiply हो जाएगा और a के साथ c multiply हो जाता है, तो हो जाएगा a into B plus है तो प्लस हो जाएगा और a into c, तो ये हो जाएगा। तो ये है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, तो यही हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अच्छा, तो देखो यहाँ पे है 728 इंटू 101। अच्छा, तो देखो 728 जो है इसको हम एज it is रखेंगे 728। अच्छा, अभी यहाँ पे है इंटू इंटू दे देंगे। अभी 101 जो है ना इसको हम ऐसे फॉर्म में लिखेंगे, तो 101 है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस 1, तो 0 0 वाला नंबर आएगा, तो मल्टीप्लिकेशन में इजी हो जाएगा। ठीक है, तो हमें ऐसा ही करना है। 101 रहा तो उसको हम ऐसे लिखेंगे 100 प्लस 1, अगर 1001 रहा 1000 प्लस 1, तो 0 0 वाला नंबर हम लेकर आने की कोशिश करेंगे। अच्छा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ब्रैकेट के अंदर 100 प्लस 1, तो 101 को हम ऐसे लिखेंगे 100 प्लस 1। तो देखो ऐसा फॉर्म में आ गया है। तो अभी हम नेक्स्ट स्टेप में ऐसे लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा 728 इंटू 100, तो इसके साथ ये फर्स्ट मल्टीप्लाई होगा और फिर इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, तो हम लिखेंगे देखो 728 इंटू 100 प्लस है तो प्लस हो जाएगा 728 इंटू 1, ये हो जाएगा। तो ऐसे a into B plus a into C ऐसे हम लिखेंगे। ठीक है, अच्छा अभी क्या करेंगे, अभी हमें फर्स्ट क्या करना है, हमें मल्टीप्लाई का काम करना है और फिर एडिशन का काम करना है, है ना। तो मल्टीप्लाई का काम हम फर्स्ट करेंगे। तो देखो 0 0 वाला नंबर है तो इजी हो जाएगा, 0 0 है तो 0 0 लिख दो। अभी 1 के साथ ये मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा 728 और यहाँ पे 0 0 है। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा ठीक तरह से लिख देते हैं, ये हो जाएगा आंसर। अच्छा, अभी देखो प्लस प्लस है, अच्छा 728 इंटू 1 तो 728 हो गया है, है ना। तो मल्टीप्लाई करने में देखो कितना इजी हो गया है, है ना। अभी हम एडिशन करेंगे, तो एडिशन यहाँ पे कर लेते हैं 72800 और 728 ये हम ऐड करेंगे। तो देखो 8 प्लस 0 8, 2 प्लस 0 2। अच्छा, अभी देखो 7 प्लस 8 हो जाएगा 15, तो 5 1 कैरी हो जाएगा, 2 प्लस 1 3 7 हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा 73528, ये हो जाएगा आंसर।
तो ऐसे करना है, ठीक है। तो ये था ए पार्ट। अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे है 5437 इंटू 1001, तो इसका वैल्यू निकालना है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करके। तो हम ऐसे लिखेंगे इसको। तो यहाँ पे देखो ये जो है 5437 ये एज it is हो जाएगा इंटू 1001 है, तो इसको हम b plus c ऐसे फॉर्म में लिखेंगे, है ना। तो इजी होगा मल्टीप्लिकेशन में, क्योंकि 1001 है तो 0 0 वाला नंबर आएगा। तो इसको हम लिखेंगे 1000 प्लस 1 ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन में इजी हो जाएगा। अच्छा, तो क्या होगा, इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, फिर इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा। तो हम लिखेंगे 5437 इंटू 1000 प्लस है प्लस लिख दो, 5437 इंटू 1 ये हो जाएगा। अच्छा, अभी हम फर्स्ट मल्टीप्लाई का काम करेंगे और फिर एडिशन करेंगे। अच्छा, तो देखो यहाँ पे 0 0 वाला नंबर है तो इजी हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, है ना। तो 3 0 है, 3 0 लिख दो, 1 के साथ ये मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा 5437 और यहाँ पे 0 0 है। अच्छा, अभी देखो प्लस 5437 इंटू 1 तो यही नंबर आएगा, तो ये हो जाएगा 5437, ये हो जाएगा, ठीक है। देखो कितना इजी हो गया है ना। अभी हम ऐड करेंगे। अच्छा, यहाँ पे करते हैं 5 4 3 7 0 0 0। अभी 5 4 3 7 तो 5 4 3 7 ऐड करो, 0 प्लस 7 है 7, 0 प्लस 3 3, 0 प्लस 4 4। अच्छा, अभी देखो 7 प्लस 5 हो जाएगा 8 9 10 11 12, 2 1 कैरी हो जाएगा, 3 प्लस 1 4, 4 हो जाएगा 5। अच्छा, तो ये हो जाएगा आंसर 5 4 4 2 4 3 7, तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। अच्छा, तो अभी हम नेक्स्ट सी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे है 824 इंटू 25, तो इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करना है और करके वैल्यू निकालना है। अच्छा, तो देखो ये बड़ा नंबर है, ये छोटा नंबर है, 25 है, तो इसको हम ऐसे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में लिखेंगे। अच्छा, तो हम कैसे लिखेंगे, देखो 824 जो है ये एज it is रहेगा, तो हम लिख देते हैं। अच्छा, अभी हो जाएगा इंटू 25 है, तो 25 को हम कैसे लिखेंगे, 20 प्लस 5 ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो ज़ीरो वाला नंबर हम रखेंगे तो इजी हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, तो 20 प्लस 5 ऐसे हम लिखेंगे, ठीक है। देखो ज़ीरो वाला नंबर है तो मल्टीप्लिकेशन में थोड़ा ईजी होगा। अच्छा, तो अभी हम कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, तो 824 इंटू 20 हो जाएगा, 824 इंटू 20 प्लस है प्लस हो जाएगा 824 इंटू 5, 824 इंटू 5 अच्छा अभी देखो, अभी हमें मल्टीप्लिकेशन का काम फर्स्ट करना है। अच्छा तो देखो यहाँ पे 0 है तो 0 लिख दो, और यहाँ पे 2 है तो 2 के साथ ये मल्टीप्लाई होगा, तो ये सिर्फ कर दो 824 इंटू 2, तो हो जाएगा 4 2 ज़ा 8, 2 2 ज़ा 4, 8 2 ज़ा 16, तो यहाँ पे लिख दो 1648, ठीक है, ये हो जाएगा। प्लस है प्लस लिख दो। अच्छा 824 इंटू 5, तो ये करो मल्टीप्लाई, 5 4 ज़ा 20, 0 2 कैरी हो जाएगा। अच्छा 5 2 ज़ा 10, 10 प्लस 2 12 हो जाएगा, 2 1 कैरी हो जाएगा, 5 8 ज़ा 40 प्लस 1 41, तो ये हो जाएगा। अच्छा तो हम लिखेंगे 4120, ये हो जाएगा। अभी ऐड करना है, ठीक है। अच्छा तो हम यहाँ पे ऐड करते हैं, यहाँ पे करते हैं 16480 और 4120 ऐड करना है। 0 प्लस 0 0, 8 प्लस 2 10, 0 1 कैरी हो जाएगा, 4 प्लस 1 5 प्लस 1 6। अच्छा अभी 6 प्लस 4 हो जाएगा 10, 0 1 कैरी हो जाएगा, 1 प्लस 1 2, तो ये हो जाएगा आंसर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 20600, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो ऐसे करना है। तो अभी हम नेक्स्ट डी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे है 4275 इंटू 125 है। अच्छा तो इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करके वैल्यू निकालना है। तो देखो ये बड़ा नंबर है, ये छोटा नंबर है इससे, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। अच्छा तो देखो ये एज it is रहेगा 4275 इंटू, देखो 125 है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस 25 है ना, तो ऐसे लिख सकते हैं 100 प्लस 25 ऐसे लिख सकते हैं। पर देखो नेक्स्ट स्टेप में जब ऐसे करेंगे ना, मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे ये नंबर मल्टीप्लाई करना है तो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, है ना। तो हम एक काम कर सकते हैं, 25 को हम 20 प्लस 5 ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो 100 तो रहेगा, 100 प्लस इसको लिख देते हैं 20 प्लस 5, तो देखो ऐसे हो जाएगा, तो थोड़ा इजी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे b plus c plus d मान लो, तो क्या होगा, इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, तो क्या होगा, थोड़ा शॉर्ट में हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे भी हम लिख सकते हैं। अच्छा अभी देखो, अच्छा अभी हमें करना है नेक्स्ट स्टेप ऐसे, तो इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, तो 4275 इंटू 100 प्लस है प्लस हो जाएगा 4275 इंटू 20। अच्छा अभी प्लस है प्लस लिख दो, 4275 इंटू 5 ऐसे हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अभी हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई का काम फर्स्ट करना है, फिर एडिशन करना है। अच्छा, तो देखो यहाँ पे 0 0 है तो 0 0 लिख देते हैं, 1 के साथ ये मल्टीप्लाई होगा तो 4 2 7 5 0 0 ये हो जाएगा। अच्छा, अभी प्लस है तो प्लस लिख दो। अच्छा, अभी देखो, अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे 0 है तो 0 हम लिख सकते हैं। अभी 2 के साथ ये मल्टीप्लाई करेंगे, 4 2 7 5 इंटू 2, 5 2 ज़ा 10, 0 1 कैरी हो जाएगा, 7 2 ज़ा 14 प्लस 1 15, 5 1 कैरी हो जाएगा, 2 2 ज़ा 4 प्लस 1 5, 2 4 ज़ा 8, तो हो जाएगा यहाँ पे 8 5 5 0 और एक 0 यहाँ पे था तो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अच्छा, अभी प्लस, तो ये हम मल्टीप्लाई करेंगे 4 2 7 5 इंटू 5, 5 5 ज़ा 25, 5 2 कैरी हो जाएगा, 7 5 ज़ा 35, 35 प्लस 2 हो जाएगा 37, 7 3 कैरी हो जाएगा, 5 2 ज़ा 10, 10 प्लस 3 13, 4 5 ज़ा 20 प्लस 1 21, तो यहाँ पे हो जाएगा 2 1 3 7 5, ये हो जाएगा। अभी क्या करना है, ऐड करना है, तो हम एक साथ ऐड कर देंगे। अच्छा, तो देखो यहाँ पे कर लेते हैं ऐड। अच्छा, यहाँ पे कर लेते हैं, तो देखो 4 2 7 5 0 0 ये है। अभी इसके नीचे ये हम लिखते हैं, देखो कितना डिजिट है, 1 2 3 4 5, 5 डिजिट है, 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 8 5 5 0 0। अच्छा, यहाँ पे है 1 2 3 4 5 डिजिट, तो इसके नीचे 2 1 3 7 5, तो अभी ऐड कर देंगे। 5 प्लस 0 प्लस 0 5 होगा, 7 प्लस 0 प्लस 0 7। अच्छा, तो अभी देखो 5 प्लस 5 10, 10 प्लस 3 13, 3 1 कैरी होगा। अच्छा, 5 प्लस 1 6, 6 प्लस 7 हो जाएगा 13 प्लस 1 14, 4 1 कैरी हो जाएगा। अच्छा, 8 प्लस 2 10, 10 प्लस 2 12, 12 प्लस 1 13, 3 1 कैरी हो जाएगा, 4 प्लस 1 5, ये हो जाएगा आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा ये 5 3 4 3 7 5, ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो ऐसे करना है। तो ये था डी पार्ट। अभी हम नेक्स्ट ई पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे है 504 इंटू 35, तो हमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज़ करके लिखना है। तो देखो इससे ये छोटा है नंबर, तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे, है ना। तो हम लिखेंगे 504 ये है इंटू 35 को हम लिख सकते हैं 30 प्लस 5। देखो ज़ीरो वाला नंबर हम रखेंगे तो मल्टीप्लिकेशन में इजी होगा, तो 30 प्लस 5 ऐसे लिखेंगे। अच्छा अभी हम नेक्स्ट करेंगे, क्या करेंगे, ऐसे लिखेंगे 504 इंटू 30, 504 इंटू 30 प्लस है, प्लस लिख दो 504 इंटू 5, 504 इंटू 5। अच्छा अभी हमें फर्स्ट मल्टीप्लिकेशन का काम करना है और फिर एडिशन का काम। अच्छा तो देखो यहाँ पे ज़ीरो वाला नंबर है तो ज़ीरो हम लिख देते हैं, ज़ीरो के साथ ये मल्टीप्लाई करने से ज़ीरो ही आएगा, तो 3 के साथ ये हम मल्टीप्लाई करेंगे, 504 इंटू 3, 3 4 ज़ा 12, 2 1 कैरी हो जाएगा, 3 0 0, 0 प्लस 1 1, 3 5 ज़ा 15, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 1 5 1 2। अच्छा अभी प्लस 504 इंटू 5, तो 5 से मल्टीप्लाई करो, 5 4 ज़ा 20, 0 2 कैरी हो जाएगा, 5 0 0 प्लस 2 2, 5 5 ज़ा 25, तो ये हो जाएगा 2520, ये हो जाएगा। अभी हम एडिशन करेंगे, है ना, तो यहाँ पे एडिशन करके देखते हैं। अच्छा तो देखो यहाँ पे हम करेंगे 1 5 1 2 0, अच्छा और ये है 2520, तो 2520 से लिखेंगे। अभी ऐड करेंगे 0 प्लस 0 0, 2 प्लस 2 4, 5 प्लस 1 6, 5 प्लस 2 7 1 हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा 17640, ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो ऐसे करना है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 4। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 देखो, स्टडी the pattern. अच्छा तो देखो यहाँ पे जो नंबर्स दिया हुआ है ये पैटर्न में दिया हुआ है, तो हमें ये पैटर्न अच्छी तरह से स्टडी करना है। और फिर क्या करना है, देखो राइट the next 2 steps, तो आगे की 2 स्टेप्स लिखना है। Can you say how the pattern works, तो क्या बोल सकते हो ये जो पैटर्न में दिया हुआ है ये कैसे काम करता है। तो हमें उससे पहले अच्छी तरह से पैटर्न को समझना है। अच्छा तो देखो यहाँ पे क्या है, 1 into 8 plus 1 is equal to 9, तो मतलब 8 1 ज़ा 8 करो, 8 प्लस 1 9 आएगा। पर ऐसे हम नहीं समझेंगे, हमें पैटर्न को समझना है। तो देखो हम एक एक करके देखते हैं। देखो यहाँ पे है 1, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है 1 2, अच्छा 1 1 2, तो एक एक करके बढ़ रहा है। अच्छा नेक्स्ट क्या है 1 2 3, अच्छा 1 2 3, ठीक है, 1 2 था 1 2 3 हो गया है। अभी नेक्स्ट क्या है 1 2 3 4, अभी यहाँ पे 1 2 3 4 5, तो एक एक करके बढ़ रहा है। तो नेक्स्ट क्या होगा 1 2 3 4 5 6, है ना, 1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6।
तो फिर क्या आएगा, 1 2 3 4 5 6 7 ये आएगा। अच्छा अभी देखो इंटू है, अच्छा इंटू कर देते हैं। 8 है, देखो 8 8 8 8 सेम ही है, तो यहाँ पे 8 सेम ही हो जाएगा, इंटू 8 हो जाएगा। अच्छा अभी देखो प्लस है तो प्लस दे दो। अच्छा अभी देखो 1 1 के बाद 2 आता है, 2 के बाद 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद 5, तो 5 के बाद क्या आएगा 6, 6 के बाद क्या आएगा 7। तो इतना तक हो गया है। अभी इक्वल साइन हो जाएगा, है ना। तो अभी देखो यहाँ पे 9 है, अच्छा 9 8, तो 9 से एक कम 8 हो रहा है। अच्छा तो अभी देखो 9 8 7, तो 9 8 8 से एक कम 7 हो रहा है, तो 9 8 7। यहाँ पे 9 8 7, 7 से एक कम 6, 9 8 7 6, 6 से एक कम 5, 9 8 7 6 5। तो यहाँ पे क्या होगा 9 8 7 6 5, 5 से एक कम 4। अभी यहाँ पे क्या होगा 9 8 7 6 5 4, 4 से एक कम 3। बस यही है। तो 2 स्टेप्स यही होगा, आगे की 2 स्टेप ये होगा, ठीक है। तो ऐसे पैटर्न काम कर रहे हैं। देखो 1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 into 8 into 8, अच्छा इंटू 8 इंटू 8 है, plus plus 1 2 3 4 5 6 7 is equal to 9 9 8 9 8 7 9 8 7 6 9 8 7 6 5 9 8 7 6 5 4 9 8 7 6 5 4 3। तो ऐसे होगा, ठीक है। तो ऐसे पैटर्न को हमें समझ के लिखना है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 5। तो ये था एक्सरसाइज 2.3 और इस चैप्टर की सारी वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा।